नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर खोज खबर कार्यक्रम। विपक्षी गठबंधन ने इस मामले में सफलता हासिल की कि उसने सुलगते कराहते मणिपुर को राष्ट्रीय परिदृश्य में रखा है। ये जो नक्शा आपको मणिपुर का दिखाई दे रहा है, ये जो तीन मई से सुलग रहा है मणिपुर, उसे लेकर जिस तरह से विपक्ष विपक्ष का गठबंधन इंडिया, उसके 21 सांसद पहुँचे इस सुलगते बिलखते सवाल उठाते मणिपुर में और वहाँ से लौटकर उन्होंने संसद के भीतर और संसद के बाहर मोदी सरकार को जिस तरह से घेरा, वह साफ दिखाई दे रहा है कि विपक्ष की एकता लगातार मोदी सरकार के लिए परेशानी का सबब बनी हुई है। एक बात जो बहुत साफ साफ शब्दों में मणिपुर मणिपुर की जनता लंबे समय से कह रही थी, हम न्यूज़ क्लिक में कह रहे थे कि मणिपुर में स्थिति खराब है, वही बात 21 सांसद, जो देश के 21 सांसद हैं, इंडिया को जो रिप्रेजेंट करते हैं, इंडिया यानी विपक्षी गठबंधन, वे साफ-साफ शब्दों में देश की राजधानी में भी कह रहे हैं कि वहाँ पर हाल बहुत खराब है। जिस बड़े पैमाने पर लोग वहाँ विपक्षी गठबंधन के टीम से मिलने आए, जिस तरह से राहत शिविरों का उन्होंने मुआयना किया, उससे एक डोर बंधी कि बाकी भारत किस तरह से फिक्रमंद है और राष्ट्रीय राजनीति के केंद्र में मणिपुर बतौर राज्य, मणिपुर बतौर मुद्दे और मणिपुर बतौर मोदी सरकार की सबसे बड़ी डबल इंजन सरकार की विफलता के तौर पर स्थापित होता है। अब आप देखिए कि मणिपुर से आने के बाद जिस तरह से विपक्षी दलों ने साफ-साफ शब्दों में कहा, सवाल उठाया कि मणिपुर में जो कुछ हो रहा है उसके लिए जिम्मेदार है वहाँ की भाजपा की डबल इंजन सरकार, तकरीबन यही सारे मुद्दे, यही सारे सवाल मणिपुर की जनता लंबे समय से उठा रही है कि वहाँ की जो सरकार है, बीरेन सिंह की सरकार है, उसका न्यूनतम समर्थन मूल्य है इस समय। वहाँ के तमाम दल, तमाम जाति समूह, तमाम आदिवासी समूह लंबे समय से ये मांग उठा रहे हैं कि बीरेन सिंह सरकार पूरी तरह से निष्क्रिय है, हस्तक्षेप नहीं कर रही। और तो और वहाँ सवाल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की चुप्पी को लेकर भी है। और देखिए संसद का ये सत्र जो चल रहा है, मानसून सत्र, यह मणिपुर और मणिपुर और मणिपुर के सवाल के इर्द गिर्द घूम रहा है। विपक्ष ने पूरी एकजुटता के साथ इसे केंद्रीय मुद्दा बनाया है और अभी तक वे इस मामले में सफलता इस मामले में हासिल नहीं कर पाए कि मोदी जी को बाध्य करें कि वे सदन के भीतर खड़े होकर जवाब दें। और केंद्र सरकार, उसके तमाम मंत्री सिर्फ एक ही मुद्दे पर बहस को केंद्रित किए हुए हैं और शायद यही भारतीय जनता पार्टी की रणनीति है, क्योंकि इसी दौरान वे तमाम महत्वपूर्ण बिल पारित करने की तैयारी में हैं, कई पारित हो रहे हैं। इसी बीच एक अहम डेवलपमेंट और हुआ है। मणिपुर का जो वायरल वीडियो है, जिसमें दो कुकी महिलाओं को निर्वस्त्र करके परेड कराती भीड़ दिखाई देती है और बाद में इन दो महिलाओं के साथ सामूहिक बलात्कार होता है, यौन हिंसा होती है। ये दो महिलाएँ देश की सर्वोच्च अदालत पहुँची। उन्होंने खटखटाया सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा और आप देखिए जस्टिस चंद्रचूड़ यानी चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया सुनवाई कर रहे हैं इस मामले की। ये महिलाएँ क्या मांग कर रही हैं? ये महिलाएँ बहुत साफ-साफ शब्दों में मांग कर रही हैं कि इस पूरे मामले की एसआईटी से जाँच होनी चाहिए और इस एसआईटी का नेतृत्व करना चाहिए किसी independent IG rank police officer को। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट में जो बहस हो रही है, जो बहस हुई है, उसने यह बात भी साफ की है कि मणिपुर की इन दो महिलाओं के साथ-साथ जो बाकी केसेस हैं, जो बाकी मामले हैं, जिनका जिक्र चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आज खुद करते हैं, उन तमाम मामलों की सुनवाई कैसे होगी, कहाँ होगी? क्योंकि यह आशंका मणिपुर के लोगों को है कि कहीं ऐसा ना हो कि मणिपुर के इन मामलों की सुनवाई मणिपुर से हटाकर आसाम कर दी जाए, और वे इसके लिए बिल्कुल तैयार नहीं हैं। जिस तरह से बहस हुई, जिस तरह से इन दो महिलाओं ने पूरी हिम्मत और निर्भीकता के साथ देश की सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया, उससे एक बात साफ हो गई है कि मणिपुर की ये महिलाएँ और इन जैसी अनगिनत महिलाएँ किसी भी दबाव, किसी भी डर, किसी भी खौफ से चुप रहने को तैयार नहीं हैं। वे न्याय चाहती हैं और जिस तरह से वे पहुँची हैं और उनके पक्ष में पूरी की पूरी टीम सुप्रीम कोर्ट में बहस करती नजर आई, उससे भी ये मामला साफ हुआ कि इस पर पर्दा डालना मोदी सरकार के लिए और बीरेन्द्र सिंह सरकार के लिए उतना आसान नहीं है जितना उन्हें लग रहा था। यहाँ एक चीज का ध्यान रखना और जरूरी है कि लगातार भाजपा सरकार यह बताने की कोशिश कर रही है कि यह सिर्फ एक मामला है, ऐसे अनगिनत मामले हैं और शायद यही टेस्ट केस है कि इस तरह के जो अनगिनत मामले हैं महिलाओं पर यौन हिंसा के, उसे आखिर भारतीय जनता पार्टी सदन के भीतर एक जनरल हिंसा में क्यों तब्दील करना चाहती है? वह क्यों बताना चाह रही है कि जो मणिपुर में हुआ तकरीबन वही राजस्थान, छत्तीसगढ़ या पश्चिम बंगाल में होता है। मोदी जी, आप हो, आपके मंत्री हो, स्मृति ईरानी हो, कोई एक वाकया नहीं बता सकता कि देश के किसी भी राज्य में इतने लंबे समय से इस तरह से हिंसा का दौर चल रहा है और इतने बड़े पैमाने पर खुद आपके मुख्यमंत्री कहते हैं कि यौन हिंसा हुई है। बताइए कौन सा राज्य है जहां इतने बड़े पैमाने पर यौन हिंसा होती है और कहीं से भी न्याय की कोई उम्मीद नहीं होती, एफआईआर नहीं होता। और आज जस्टिस चंद्रचूड़ ने बहुत साफ-साफ शब्दों में कहा कि जो प्रोसेस है न्याय का, कि मामला दर्ज हो, एफआईआर हो, सुनवाई हो, वह पूरी तरह से विफल है, कोलैप्स्ड है। इसी क्रम में यह भी देखना बहुत दिलचस्प है कि मानसून सत्र में जिस समय विपक्ष सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव ला चुका है, किस तरह से हंगामा चल रहा है, मणिपुर पर सरकार पूरी तरह से मुंह छुपा रही है। लेकिन जो बहुत गंभीर सवाल है वह यह कि इस पूरे हंगामे के बीच देश के हित से जुड़े, देश की जनता के हित से जुड़े, देश के संघीय ढांचे से जुड़े हुए अनगिनत बिल पारित हो रहे हैं। जन जंगल जमीन से जुड़ा विधेयक जो दरअसल कॉरपोरेट लूट को खुली छूट देता है, उसे जिस तरह से लोकसभा में वन संरक्षण संशोधन विधेयक पारित किया गया, वह गंभीर चिंता का विषय है। इसे लेकर देश भर में पर्यावरणविद, आदिवासी हकों के लिए काम करने वाले लोग, देश से प्रेम करने वाले लोग सवाल उठा रहे हैं। वे कह रहे हैं कि जिस तरह से इस विधेयक के तहत बॉर्डर से यानी सीमा से 100 किलोमीटर के अंदर की भूमि वन संरक्षण कानूनों के दायरे से छूट होगी और जिस तरह से राष्ट्रीय सुरक्षा परियोजनाओं, छोटी सड़क से लेकर जो तमाम अनगिनत योजनाएं हैं जिसमें निवास से लेकर सड़क से लेकर तमाम सड़कें आती हैं, उन सब के लिए जंगल की जमीन सरकार और पूरा तंत्र ले सकता है। इस पर जो गंभीर चिंता जताई गई उसे सिरे से दरकिनार करते हुए आनन फानन में यह विधेयक लोकसभा में पारित हुआ।
और जो आलम दिख रहा है, इस तरह के अनगिनत बिल इसी तरह से इस सदन में पारित होंगे, जिसमें दिल्ली सेवा अधिनियम भी जुड़ा हुआ है। उसे लेकर भी बड़े पैमाने पर विपक्ष एकजुट है और सारे विपक्ष ने एक स्वर में कहा है कि वे राज्यसभा में इसका पुरजोर विरोध करेंगे। लेकिन एक बात साफ दिखाई दे रही है इस सत्र में भी कि चाहे सवाल मणिपुर का हो, चाहे सवाल आदिवासी से जुड़ा, जंगल से जुड़ा हो, या सवाल मिनरल खनिज से जुड़ा हो, ऐसे अनगिनत सवाल एक सिरे से सरकार, इन पर विपक्ष की एक सुनने को तैयार नहीं है और पूरी तरह से मनमानी करने पर उतारू मोदी सरकार दिखाई दे रही है। हम बात कर रहे हैं विपक्षी एकता की, हम बात कर रहे हैं इंडिया की, जो गठबंधन है विपक्ष का। और देखिए, इस इंडिया के एक चेहरे हैं शरद पवार। वही शरद पवार महाराष्ट्र के पावरफुल नेता, जिनकी एनसीपी भारतीय जनता पार्टी के पूरे के पूरे ऑपरेशन में भाजपा के पास चली गई, वह रह गए कुछ लोगों के साथ। लेकिन जो संकट दिखाई दे रहा है वह बहुत गंभीर संकट है। पुणे में यानी महाराष्ट्र में मोदी जी के साथ मंच साझा करने की बात है। एक अगस्त को मोदी जी को, प्रधानमंत्री को लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाना है और इसमें शरद पवार उपस्थित रहने हैं। यानी इंडिया का एक चेहरा मोदी जी के साथ। क्या महाराष्ट्र में जो बैठक होनी है विपक्षी गठबंधन की, उससे पहले यह दूसरे ढंग की हलचल और दूसरे ढंग के चेंज, या यूँ कहिए कि जो ऑपरेशन चल रहा है लोटस का, मोदी जी का, भारतीय जनता पार्टी का, उसी की एक कड़ी है। कैसे देखेंगे इसको? एक और बड़ी खबर जो बताती है कि मोदी जी को, मोदी सरकार को किस तरह से सही सही आंकड़ों से बहुत परेशानी होती है और ये परेशानी इतनी ज्यादा हो जाती है कि अपने ही नेतृत्व में यानी उनकी सरकार का एक अहम काम कर रहे एक अहम निदेशक को निलंबित कर दिया जाता है। यह मामला है जुड़ा हुआ नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे को जो तैयार करते हैं, जो संस्था करती है International Institute of Population Sciences, उनके जो निदेशक हैं K S James से। K S James को मोदी जी ने, उनकी सरकार ने निलंबित कर दिया। और जो खबरें आ रही हैं, जो सूत्रों के हिसाब से खबरें हैं, जो खबर आपकी स्क्रीन पे चल रही है, उसके मुताबिक सबसे बड़ी वजह है जेम्स के निलंबन की कि जो आंकड़े आ रहे थे, जो आंकड़े सामने वे ला रहे थे, या यूँ कहिए जो जमीन से सही आंकड़े आ रहे थे, वे मोदी जी को बिल्कुल पसंद नहीं थे। इसमें सबसे बड़ा आंकड़ा मोदी जी के ब्रांड एम्बेसडर जिसके हैं वो स्वच्छ भारत, ओपन डेफिकेशन फ्री से उससे जुड़ा हुआ है, यानी खुले में शौच से देश मुक्त है। अभी इसी सदन के सत्र में, यानी मानसून सत्र में, इससे जुड़े मंत्री सदन में, लोकसभा में उन्होंने कहा कि देश में कहीं भी मैला प्रथा नहीं है। और आप देखिए, यह जो डेटा है यह बता रहा है कि एक भी राज्य नहीं है, अगर लक्षद्वीप को छोड़ दिया जाए, जहां पर सौ फीसदी किसी भी राज्य की आबादी ऐसी नहीं है जिसके पास सौ फीसदी टॉयलेट है। यानी अगर टॉयलेट नहीं है तो वह खुले में शौच पर जा रही है। मोदी जी का जो सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है स्वच्छ भारत अभियान, उसको चुनौती देता हुआ यह सर्वे का यह आंकड़ा है। इससे परेशानी है। और दूसरा, वह भी बहुत परेशान कर रहा है मोदी जी को। यह बता रहा है एनएफएचएस फाइव का जो डेटा है कि 40 फीसदी से अधिक जो घर है उनके पास क्लीन कुकिंग फ्यूल यानी रसोई गैस नहीं है। यानी जो उज्ज्वला योजना है वह किस तरह से फ्लॉप है, इसकी तरफ इशारा कर रहा है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे पांच का यह आंकड़ा। अब आप सोचिए, इससे तो मोदी जी और पूरा सरकार का जो तंत्र है वह कितना परेशान होगा। अब देखिए यह आंकड़ा, इस आंकड़े पर भी लीपापोती करने की पूरी तैयारी मोदी सरकार कर चुकी है। यह है खून से कमी को लेकर आंकड़ा, एनीमिया से जुड़ा आंकड़ा। यह भी बताता है कि बड़े पैमाने पर लोग खून की कमी से ग्रस्त हैं। और शायद यही वजह है कि जब यह आंकड़ा सामने आया तो एनएफएचएस छह जो होना है उससे खून की कमी वाला पैरामीटर, उसे नापने वाला यह सवाल ही हटा दिया गया। जेम्स की जो निलंबन है, इस पूरे तंत्र की सबसे बड़ी कहानी कहता है कि अगर जमीन से सही तथ्य आ रहे हैं और वरिष्ठ अधिकारी उसे रोकने में संभव नहीं होता तो उसका निलंबन तय है। सच में मोदी जी हैं तो मुमकिन है। आज देश भर में हिंदी के और भारत के महान रचनाकार प्रेमचंद को याद किया जा रहा है। आज प्रेमचंद की जयंती है और आज जब हम बात कर रहे हैं नफरत की और प्रेम की, तो उनका यह लेख, इस लेख का यह अंश अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है जो उन्होंने लिखा था घृणा के पक्ष में। अब आप देखिए, उस समय प्रेमचंद लिखते हैं, कि सिर्फ प्रेम ही नहीं, घृणा क्यों जरूरी है, और वह बाकायदा बताते हैं कि किस चीज से घृणा करनी जरूरी है, क्योंकि अगर हम बुराई से घृणा नहीं करेंगे तो हम बुराई से दूर नहीं रहेंगे। अगर हम पाखंड, धूर्तता, अन्याय, बलात्कार से घृणा नहीं करेंगे तो हम खुद उससे पीड़ित हो जाएंगे। वह कहते हैं घृणा का उद्देश्य ही है कि उससे बुराइयों का परिष्कार हो। पाखंड, धूर्तता, अन्याय, बलात्कार और ऐसी अन्य दुष्प्रवृत्तियों के प्रति हमारे अंदर जितनी ही प्रचंड घृणा होगी उतनी ही कल्याणकारी होगी। घृणा के शिथिल होने से हम बहुधा स्वयं ही उन्हीं बुराइयों में पड़ जाएंगे और स्वयं वैसा ही घृणित व्यवहार करने लग जाएंगे। जिनमें प्रचंड घृणा है वह जान पर खेल कर भी उनसे अपनी रक्षा करेगा और तभी उनकी जड़ खोदकर फेंक देने में वह अपने प्राणों की बाजी लगा देगा। यानी प्रेमचंद भी मानते हैं कि जो बुरा है, जो देश के लिए और हमारे लिए खराब है, उससे अगर हम और आप घृणा नहीं करेंगे तब हम और आप प्रेम को बचा नहीं पाएंगे। शुक्रिया।